Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का एक बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने जा रहा हूं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 13 fulfilment of struggle for independence. तो दोस्तों, ये जो चैप्टर है, जैसे कि आप जानते हो कि इसके पहले के चैप्टर में हमने डिस्कस किया था किस प्रकार हमारे देश को फाइनली आजादी मिल गई थी। 1947 का वो जो साल था, 14 अगस्त की वो तो रात थी दोस्तों, मतलब 15 अगस्त हो गया था, तो हमारे देश को फाइनली ब्रिटिश ने आज़ाद कर दिया था और ब्रिटिश अपने देश को लौट गई थी। ये बहुत ही एक गूज बम्स आने वाला एक इंसिडेंट था हमारे देश के लिए और हमारे सब अपने देशवासियों के लिए। और फाइनली इतने साल के इंडिपेंडेंस, इतने साल के स्ट्रगल के बाद हमें जो इंडिपेंडेंस मिला है उसकी कीमत हमें आज भी पता है। आज भी हम बड़े धूमधाम से हमारा फिफ्टींथ अगस्त इंडिपेंडेंस डे हम सेलिब्रेट करते हैं। तो दोस्तों, लेकिन आज़ादी के बाद जो चीज़ें थी ना वो भी एकदम सही नहीं हो गई थी कि जैसे हमें आज़ादी मिल गई, हमारा देश आज़ाद हो गया और सिचुएशन बहुत ही एकदम अलग हो गया, ऐसा कुछ नहीं था। सिचुएशन फिर भी वैसे ही था, क्योंकि उसके बावजूद, इंडिपेंडेंस मिलने के बावजूद हमारे देश में ऐसे कई सारे प्रॉब्लम थे जिसका समाधान जल्दी नहीं मिल रहा था, और वही सब चीज़ें हम डिस्कस करने जा रहे होंगे आज के इस लेक्चर वीडियो में, जो कि होगा लेक्चर नंबर 1। ठीक है, और आपको बता दूं कि आपके science subject, math subject totally complete हो चुके हैं एट स्टैंडर्ड के लिए। आप लोग का हिस्ट्री भी जो है आप देख सकते हो कि ये भी हम आ चुके हैं चैप्टर नंबर 13 पे, यानी एक से दो चैप्टर और बचे हुए हैं, कंप्लीट हो जाएगा पूरा सिलेबस, एंटायर सिलेबस। ज्योग्राफी पहले कंप्लीट हो गया, सिविक्स पहले कंप्लीट हो गया है, तो देर किस बात की है, बस दो चैप्टर हिस्ट्री के, उसके बाद पूरा एसएसटी और पूरा का पूरा एट स्टैंडर्ड का खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग बस पढ़ाई करते रहना। और आप लोग को बता दूं, आप लोग के कन्वीनियंस के लिए हम लोग ने एक टेलीग्राम ग्रुप की शुरुआत की है जिसका नाम है JR Tutorials. टेलीग्राम है, उस टेलीग्राम चैनल पे JR Tutorials करके एक चैनल है हमारा, जिस पे हम पीडीएफ्स डालते हैं। ठीक है ना, जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ होता है ना वो हम डालते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गया, कुछ भी अपडेट्स होता है हम वहाँ पे डाल देते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, हमारे इस डिस्क्रिप्शन में चले जाना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, एक लिंक है टेलीग्राम का, उसको क्लिक करोगे, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लेना, उसमें अपना अकाउंट बना लेना। बहुत सिंपल है, 2 सेकंड का काम है, बस नाम और नंबर डालना होता है और कुछ नहीं डालना है। ठीक है ना, डाल देना और एक अकाउंट बन जाएगा जिसपे फ्री में आप बहुत सारे जो पीडीएफ हम अपलोड करते हैं वहां पे आपको मिल जाएंगे, तो वो कर लेना। और मुझे Instagram पे फॉलो करके रखो, क्योंकि अगर आपको कुछ भी बातें करना है मुझसे आप Instagram पे कर सकते हो। ठीक है, तो लिंक Instagram का भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और टेलीग्राम का भी, तो जरूर से वो काम कर लेना। चलिए शुरुआत करते हैं fulfilment of the struggle for independence. जैसे कि आप चैप्टर का नाम, जैसे मैंने बोला कि देखो स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस तो हमें मिल गया, मतलब आजादी हमें मिल गई, हमने बहुत स्ट्रगल किया उसके हिसाब से, लेकिन उसके बावजूद ऐसे कई सारे मुद्दे थे हमारे देश में जो कि चल रहे थे। उसमें से एक मुद्दा था दोस्तों प्रिंसली स्टेट्स का मुद्दा।
प्रिंसली स्टेट्स क्या होता है प्रिंसली स्टेट्स? जैसे कि आप जानते हो कि हमारा जो देश था ना, ये विभिन्न प्रकार के स्टेट से घिरा हुआ है। आज भी आप देखोगे तो there are so many states, ठीक है ना। तो उस जमाने में क्या था कि ब्रिटिश का पूरे इंडिया पे कंट्रोल था, ब्रिटिश की गवर्नमेंट थी, लेकिन उसके अलावा कुछ ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे जैसे कि हैदराबाद हो गया, ठीक है ना, हैदराबाद हो गया, सौराष्ट्र हो गया, ठीक है ना, सौराष्ट्र के अंदर जूनागढ़ जो डिस्ट्रिक्ट आता है जूनागढ़, ठीक है, जूनागढ़ का पार्ट हो गया। उसके अलावा हम बात करें that is Jammu and Kashmir, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर हो गया। एंड ऐसे कई सारे चीज मैं ऐसे यहाँ पे पूरा का पूरा लिख नहीं पाऊंगा। There are so many, there were so many other princely states, ठीक है ना, बहुत ज्यादा अलग अलग टाइम पे प्रिंसली स्टेट्स थे जो कि ना रिफ्यूज कर रहे थे कि हम इंडिया में शामिल नहीं होंगे या फिर हम अपना अलग से ही स्टेट रखना पसंद करेंगे। क्योंकि अंग्रेज के जमाने में क्या होता था कि राजा महाराजा का भी शासन चलता था। जो पहले के जमाने में राजा महाराजा थे उस टाइम पे ब्रिटिश के जमाने में भी राजा राजा ही थे, बस बदले में उनको कुछ टैक्सेस ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना पड़ता था और कुछ नहीं। तो वो लोग अपना राज्य को अलग तरीके से चलाते थे, ठीक है ना। अलग अलग राजा, जम्मू एंड कश्मीर में कोई राजा चलाता था अलग, सौराष्ट्र जूनागढ़ में कोई अलग से चलाएगा, ठीक है ना, हैदराबाद में कोई अलग से चलाएगा, ठीक है ना। जो जो जिनके वंशज रहे होंगे पुराने जमाने के, मुगल से, सुल्तानेट से, ऐसे कई सारे पीढ़ी दर पीढ़ी जो चलते आ रहे हैं वही सब थे, ठीक है। अब सवाल हमें ये उठा कि हमें तो 1947 में आज़ादी मिल गई, हमारा देश आज़ाद हो गया, अब हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाएगा, ये सब चीज़ें की जाएगी, ठीक है। लेकिन उस टाइम पे क्या होने लगा था ना कि कुछ प्रिंसली स्टेट्स ऐसे थे, उन्होंने सीधा सीधा इनकार कर दिया कि भाई हम इंडिया में शामिल नहीं होंगे, हम अपना राज्य को अलग करेंगे। तो समझ लो कि पूरा इंडिया है, ये समझ लो आपका, ठीक है, ये पूरा एक इंडिया है, समझ लो इस प्रकार से समझ लो हमारा इंडिया का मैप है। I know बहुत खराब डायग्राम है, लेकिन जस्ट मैं एक प्रेजेंटेशन के लिए बना रहा हूँ, तो समझ लो ये पूरा इंडिया है। अब पूरे इंडिया में से बीच में कोई स्टेट है, यहाँ पे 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 कोई स्टेट है, यहाँ पे, ये बोलेंगे अलग अलग है। तो इंडिया क्या इसको काट काट के निकालेगा क्या, अलग से नहीं निकाल पाएगा। तो इसके लिए बहुत ज्यादा चैलेंजेस हमारे इंडियन गवर्नमेंट को, और उस टाइम पे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और उस टाइम के एक बहुत ही बहुत ज्यादा मेहनती एक व्यक्ति थे जिनका नाम था दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो व्यक्ति को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ गया था इस वजह से। एंड इसके लिए उन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की कि प्रिंसली स्टेट्स को हम किस प्रकार हमारे देश के अंदर जो है शामिल किया जाए। कुछ ऐसे भी जगह थे जहां पे अलग-अलग बाकी जो कंट्री के लोग थे उसका दबदबा ज्यादा था, जैसे कि अंग्रेज तो चले गए, हमें आजाद कर दिया 1947 में, अंग्रेज चले गए, लेकिन कुछ जगह पे पोर्तुगीज लोगों का कब्जा था। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे दमन एंड दीव करके एक जगह है, ठीक है, दीव दमन। उसके अलावा गोवा हो गया, हमारे महाराष्ट्र में वसई हो गया, ये सब जगह पे ना पोर्तुगीज एंड डच लोग का थोड़ा सा दबदबा था, यानी कि वो उधर से हटने को तैयार नहीं थे, वो रिलीज करने के लिए तैयार नहीं थे। तो ये इंडिया एकजुट कैसे हो पाएगा, ये पूरा इंडिया एक अखंड हिंदुस्तान, एक अखंड भारत कैसे बन पाएगा? तो ये बहुत बड़ा एक चैलेंज आ गया था उन उस टाइम के जितने भी मिनिस्टर थे, जितने भी बड़े व्यक्ति थे, उनके अंदर बहुत ज्यादा आ गया था। अब ये प्रिंसली स्टेट्स को कैसे शामिल किया जाए, कैसे इंटीग्रेट किया जाए, इसके लिए बहुत ज्यादा सवाल और बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत पड़ गई थी। तो उस टाइम के व्यक्ति थे जिनका नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो एक टॉपिक है वो उसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे, that is integration ठीक है ना, integration of, integration of princely states, integration of princely states in India, यानी भारत देश में किस प्रकार प्रिंसली स्टेट्स का इंटीग्रेशन हुआ। इंटीग्रेशन मतलब एडिशन, कैसे वो ऐड हो गए। तो बेसिकली क्या हो गया कि जो देखा जाए तो वो टाइम पे ना लगभग छोटे से छोटे और बड़े से बड़े को भी काउंट करेंगे तो उस टाइम पे लगभग 600 से ज्यादा, more than 600 princely states present थे। सोचो दोस्तों, मतलब राजाओं के जो स्टेट्स थे, जो राज्य थे, जो राजा चलाते थे अपने प्राइवेट तरीके से अलग अलग टाइप में, तो उसमें 600 से ज्यादा थे। मतलब सोचो यार, हमारा इंडिया 600 टुकड़े में डिवाइड हो गया था उस टाइम पे, ठीक है, लेकिन उसको एक साथ मिलकर एक कंट्री बनाना था, तो वो बहुत ज्यादा चैलेंजिंग रोल था। तो उस टाइम के यहाँ पे क्या हो गया था ना कि एक जमाना था 1927 के आसपास का, तो उस टाइम पे ना प्रजामंडल होते थे, जो बेसिकली प्रिंसली स्टेट्स को क्या करते थे, प्रजामंडल मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन होता था बेसिकली लोगों का, लोग जब मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाए जिसको प्रजामंडल हिंदी में बोलते थे, पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता था। और नॉर्मली ये जो चीजें हो रही थी ना प्रिंसली स्टेट्स में, जो प्रजामंडल के वजह से ना एक तरीके से जो प्रिंसली स्टेट्स जो थे ना उनको बढ़ावा मिल गया, ठीक है ना, इंपेटस हो गया। तो उनको जब बढ़ावा मिलने लगा तो यार उन लोग ने ये चीज सोचा कि यार हम क्यों अलग होंगे, हम तो अपना अलग से राज्य रहेंगे, चाहे इंडिया भारत अंग्रेज के चंगुल से आजाद हो चाहे नहीं हो, हम तो अपना अलग से ही बनाएंगे। तो ये सब चीज बहुत ज्यादा चैलेंजिंग हो गया था। तो कहीं ना कहीं उस टाइम के जो होम मिनिस्टर थे, ठीक है ना, प्रिंसली स्टेट्स, हमारे हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर साहब जो थे उस टाइम के कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। आज भी हम उनको बहुत ज्यादा मानते हैं। जैसे कि आप जानते हो इनकी सबसे बड़ी मूर्ति, पूरी दुनिया में सबसे बड़ी मूर्ति किसकी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की है। आपको पता है ना आ, कौन सा जगह है वो, गुजरात के अंदर काकड़िया तालाब के आसपास कहीं, कहीं पे तो है, ठीक है ना, मुझे एग्जैक्टली अहमदाबाद में कहीं पे आता है, मुझे कमेंट कर देना। सबसे बड़ा स्टैचू, ठीक है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी जिसको बोलते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल का ही बना हुआ है, ये आप जानते होंगे, कभी घूम के आना, मौका मिलेगा तो फैमिली के साथ जा सकते हैं घूमने के लिए। तो इनका बना है क्यों, क्योंकि इन्होंने कुछ काम ऐसा किया होगा तभी तो बनाया गया ना। आयरन मैन के नाम से जानते हैं इनको, लौह पुरुष। जैसे हम एक आयरन मैन जानते हैं, कौन सा वाला, वो मल्टीवर्स वाला, कौन सा वाला, एवेंजर्स वाले आयरन मैन, वो उसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, वो तो पिक्चर का कैरेक्टर है, मूवी कैरेक्टर है। रियल लाइफ आयरन मैन ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्यों? क्योंकि इन्होंने ऐसा काम किया था। कैसा काम किया था कि जब बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स रिफ्यूज कर रहे थे कि हम इंडिया में शामिल नहीं होंगे, तो वो ये व्यक्ति अलग अलग प्रिंसली स्टेट्स के राजाओं के पास, उनके जो मुखिया होते थे उनके पास जा जाके मीटिंग्स लेते थे, उनके साथ डिस्कस करते थे कि आप आ जाओ हमारे देश में शामिल हो जाओ, क्योंकि हम अपने इंडिया को एक यूनिटी के रूप में देखना चाहते हैं, अखंड के रूप में देखना चाहते हैं। और ये जो चीजें था ना धीरे धीरे सक्सेसफुल हो भी रहा था, मतलब देखा जाए तो धीरे धीरे ये चीज जो है वो हो रहा था। तो जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे, मतलब 600 में से अगर बात करें, जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे वो इंडिया में मर्ज हो चुके थे। मर्ज मतलब इंडिया में ज्वाइन हो चुके थे, इंडिया का एक हिस्सा बन चुके थे। लेकिन कुछ ऐसे स्टेट थे जैसे जूनागढ़ का स्टेट था जो कि सौराष्ट्र रीजन में आता है, गुजरात में। आज के डेट में जो सौराष्ट्र का पोर्शन है ना गुजरात का, जूनागढ़ उसमें से एक जगह था, स्टेट जूनागढ़ हो गया। उसके अलावा अगर बात करें हम लोग, हैदराबाद करके एक जगह है, आप जानते हो, ठीक है, आंध्र प्रदेश में।
हैदराबाद एंड साथ ही में एक और बहुत ही फेमस जगह कश्मीर। तो ये कुछ स्टेट्स थे ना, वो इंडिया में शामिल होने से मना करे थे, साफ साफ बोले कि हम भाई शामिल नहीं हो जाएंगे। और उसमें से जो, जो जूनागढ़ वगैरह जो थे ना, उनका तो विचार चल रहा था कि वो हम पाकिस्तान में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि जस्ट बाजू में पाकिस्तान है। आप देखोगे तो गुजरात है, गुजरात के जस्ट बाजू में पाकिस्तान है, ठीक है ना, तो गुजरात के बाजू में पाकिस्तान है, तो उनका इरादा ये चल रहा था, उनके जो राजा थे, ठीक है ना, उनका इरादा ये चल रहा था कि हम क्या करेंगे यहाँ पे, नवाब जो था जूनागढ़ का, नवाब मतलब जो राजा बोलते हैं हम लोग, ठीक है, वो क्या कर रहा था, पाकिस्तान में शामिल होने का प्लान बना रहा था। लेकिन बेसिकली क्या हो गया, फरवरी 1948 में फाइनली इंडिया के साथ जूनागढ़ का जो ये है मर्जर है वो हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे मैं लिखता हूँ, ठीक है ना, यहाँ पे कौन सा, फरवरी 1948, फरवरी 1948 में फाइनली वो टाइम आ गया, ये जो जूनागढ़ है, जूनागढ़ किसमें शामिल हो गया, इंडिया में शामिल हो गया, मर्ज हो गया। क्यों हुआ शामिल, क्योंकि जूनागढ़ के जो नवाब थे उनका तो प्लान यही था कि हम पाकिस्तान में शामिल हो जाएंगे, लेकिन जो लोग थे उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली क्या किया, अपोज किया उसके डिसीजन को, क्योंकि लोग जो थे वो चाहते थे कि हम भारत में रहें, हम भारतवासी हैं पहले से ही, पाकिस्तान तो नया नया बना हुआ देश है उस टाइम पे, हम क्यों जाए पाकिस्तान, हमारा देश भारत है, हमारा देश हिंदुस्तान है, तो हम हिंदुस्तान में ही रहेंगे। और इसीलिए नवाब जो था वो छोड़ के चला गया, जो नवाब जूनागढ़ का था वो चला गया पाकिस्तान, एंड उसके बाद जो जूनागढ़ था उसको इंडिया में शामिल कर लिया गया, एंड इस प्रकार से बाकी स्टेट्स भी धीरे धीरे शामिल हो गए। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब जूनागढ़ तो शामिल हो गया, लेकिन हैदराबाद कैसे शामिल हुआ, कश्मीर कैसे शामिल हुआ, ये सभी चीज हमें पढ़ना है, लेकिन इसको आज नहीं पढ़ेंगे, आज पहला ही लेक्चर है दोस्तों, आराम आराम से जाएंगे, इस चैप्टर के अंदर कोई घाई नहीं है हमें। बहुत अच्छा सिलेबस हो गया, 99.99% हो चुका है। बस आपको जितने चैप्टर्स हो चुके हैं साइंस के, मैथ्स के, उसको पढ़ते रहना है। बार बार मैं बोलता हूँ, पूरा चैप्टर्स कंप्लीट करके हो गया, आपको बस पढ़ते रहना है, पढ़ाई करते रहो। हमारा काम है बचा कुचा चैप्टर को कंप्लीट करा देना, फिर तो फिर रिवाइज ही रिवाइज करना है और कुछ टेंशन की बात नहीं है। तो बस अगले लेक्चर का इंतजार कर लेना, यानी लेक्चर नंबर 2 का इंतजार कर लेना, आप लोग के लिए जल्द से जल्द मैं लेकर आ जाऊंगा। बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं। Thank you so much for watching this video. Video पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर से करना अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स रिलेटिव सबको शेयर करो। बताओ कितना बेहतरीन चीज आज हमने पढ़ा है प्रिंसली स्टेट्स के बारे में, किस प्रकार कौन कौन से स्टेट हमारे देश में शामिल नहीं होना चाह रहे थे ये भी पढ़ा, फिर कैसे शामिल किया गया वो भी पढ़ा। तो प्लीज शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। साथ ही में फर्स्ट टाइम चैनल पे आओ तो जरूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.